Account details का क्या अर्थ होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Account details का मतलब होता है खाता विवरण, और खाता विवरण का अलग अलग तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो मान लीजिए कोई आपको पैसे भेजना चाहता है या आप कहीं जॉब करते हैं, वो कहते हैं आपका Account details दे दीजिए, तो इसका मतलब वो आपसे आपका खाता नंबर मांग रहे हैं ताकि वो आपको पैसे भेज पाएँ या आपकी सैलरी आपको दे पाएँ, तो उसको Account details कहते हैं। इसके अलावा कई बार आपके अकाउंट की डिटेल्स मांगी जाती है, यानी कि स्टेटमेंट मांगी जाती है कि जैसे आप लोन के लिए अप्लाई करते हैं या कहीं पर आपकी फाइनेंशियल डिटेल चेक करी जाती है, या फिर जॉब से पहले जब आपसे ये चेक किया जाता है कि आपने जितनी सैलरी बताई है वो आपके अकाउंट में आती थी या नहीं आती थी, तो उस तरीके से जब डिटेल मांगी जाए तो इसका मतलब वो आपका खाता नंबर के साथ साथ आपके अकाउंट की ट्रांजैक्शन डिटेल भी मांग रही हैं। तो ये अब आपको तय करना है कि आपका सामने वाला सिर्फ आपको पैसे भेजना चाहता है तो सिर्फ आप अपना account number, IFSC code या स्विफ्ट कोड वगैरह दे दीजिए, उससे काम हो जाएगा। और अगर वो स्टेटमेंट्स मांगता है तो उसको भी Account details कहते हैं। तो आप उससे एक बार क्लियर कर लीजिए कि कौन सी डिटेल्स उसको चाहिए, या आप अपने बातचीत के कॉन्टेक्स्ट से इसको समझ सकते हैं कि कौन सी डिटेल वो चाहता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।